नमस्कार, आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर, कक्षा अष्टमी, विषय गणित अध्याय नौ, बीजीय व्यंजक एवं सर समीकाएँ आज हम बीजीय व्यंजक और सर समीका के बारे में पढ़ेंगे। बीजीय व्यंजक बीजीय व्यंजक क्या है इसके बारे में पहले बताते हैं। बीजीय व्यंजक व्यंजक में देखो बीजीय व्यंजक या व्यंजक एक ही चीज़ है, चर व अचर से मिलके ये बने पदों को जोड़कर जो व्यंजक बनते हैं उसको क्या कहते हैं? बीजीय व्यंजक या व्यंजक कहते हैं। चर यानी जिसमें अंग्रेजी वर्णमाला हो और अचर मीन्स गणितीय अंक, जिसमें गणितीय अंक आते हैं उसको अपन अचर कहते हैं। इन दोनों से मिलकर बने पद पर उसको क्या कहते हैं? बीजीय व्यंजक। ये बने दो एक्स, ये पद हो गया और ये एक, ये तो ये जो इनसे मिलकर बने पद होते हैं वो क्या कहलाते हैं? बीजीय व्यंजक कहलाते हैं। और संख्यात्मक व्यंजक पूछ ले तो संख्यात्मक व्यंजक का मतलब है जिसमें गणितीय अंक आते हो उसको संख्यात्मक व्यंजक कहते हैं। अपने पास में ये उदाहरण है। फिर आता है अपने पास में संख्यात्मक गुणांक। गुणांक यानी किसी भी चर संख्या से अपने को उसका गुणा के रूप में जी दर्शाई जाती है। किसी पद का संख्यात्मक गुणनखंड उसका क्या कहलाता है? संख्यात्मक गुणांक या गुणांक कहलाता है। संख्यात्मक गुणांक या गुणांक कहलाता है। उदाहरण के लिए देखो सात एक्स वाई, इसमें देखो अब सात एक्स वाई का गुणांक क्या हो गया, यानी चर संख्या का है तो एक्स वाई है चर, एक्स वाई का क्या गुणांक हो गया? सात हो गया। इसके साथ में अचर संख्या का जो गुणांक हो या गुणनखंड है वो उसका क्या कहलाता है? गुणांक कहलाता है। माइनस पाँच एक्स, तो इसमें एक्स है तो एक्स के से क्या गुणा हुआ हुआ है या उसका क्या गुणनखंड आया हुआ है, तो माइनस पाँच, तो ये इसका गुणांक कहलाता है। अब आगे अपन इसके एक पदीय या द्विपदीय ऐसे पढ़ेंगे। एक पदीय, द्विपदीय, त्रिपदीय एवं बहुपदीय, चर और अचर से मिलकर बने होते हैं। एक पदीय, जिस व्यंजक में केवल एक पद होता है उसे एक पदी वे कहते हैं। एक पदी का मतलब है कि इसमें अचर संख्या अगर हो तो उसको भी एक पदी ही कहते हैं। जैसे चार एक्स, इसमें देखो कोई भी चिन्ह नहीं आया, केवल गुणा का चिन्ह आया हुआ है, तो गुणा का चिन्ह आया हुआ है पर प्लस माइनस का चिन्ह नहीं आया हुआ, इसका मतलब ये एक पदीय है। तीन एक्स वाई और माइनस नौ, ये एक पदी में। फिर है दूसरे नंबर द्विपद, दो पदों वाला व्यंजक क्या कहलाता है? द्विपद कहलाता है। इसके उदाहरण है देखो A plus B X minus चार माइनस तीन एक्स वाई और प्लस का पाँच। फिर है त्रिपदी। त्रिपदी में तीन पदों वाले व्यंजक को त्रिपद कहते हैं। जैसे A plus B plus C, देखो तीन पद आए हैं, X Y plus Y Z plus दस, तो इसका मतलब ये क्या हो गए, त्रिपदी हो गए। अब आगे अपन पढ़ते हैं बहुपद। बहुपद में क्या होता है, एक अथवा अधिक पदों वाला व्यंजक क्या कहलाता है, बहुपद कहलाता है। यानी एक या उससे अधिक पद आते हैं, जैसे ये अपने पास A plus B plus C plus D, फिर आ गया दो एक्स प्लस तीन जेड माइनस चार वाई और माइनस का दस, ये क्या कहलाता है, बहुपद कहलाता है। फिर है इसमें समान पद, अपने को घटाने और जोड़ने में समान पद या सजातीय पद देख के ही अपन उसको घटाया या जोड़ा जा सकता है। गुणा है तो अपन किसी भी पद को होगा वो गुणा में ही आ जाएगा, परंतु जोड़ना और घटाना हमेशा सजातीय पद में ही होता है। एक चर एवं चरों की घात भी क्या होती है, समान हो तो उसको सजातीय पद कहते हैं। विजातीय यानी उसके चर क्या होंगे, अलग अलग, और घातांक अलग अलग चरों एवं अलग घात वाले पदों को विजातीय पद कहते हैं। अपन इसी के आधार पे जोड़ना और घटाना होता है। अब अपन प्रश्नावली 9.1 चालू करेंगे। निम्नलिखित पहला प्रश्न, निम्नलिखित व्यंजकों में से प्रत्येक पद का एवं गुणांकों को पहचानिए। अब अपने पास में ये पद दिए, प्रत्येक पद में से अलग अलग पहचानना है। जैसे अब ये पाँच एक्स वाई जेड स्क्वायर, तो इसके गुणांक यानी अपने को क्या बताना है, केवल अचर संख्या ही उसके गुणांक के रूप में बतानी है। तो पाँच एक्स वाई जेड स्क्वायर इसका गुणांक क्या है, पाँच। फिर है अपने पास में दूसरा पद है माइनस तीन जेड वाई, इसका गुणांक है माइनस तीन। जो माइनस का चिन्ह होगा वो हमेशा अचर संख्या के साथ में रहेगा। फिर अपने दूसरा प्रश्न है, उसमें दूसरे प्रश्न में एक my plus X plus X square ये अपने पास में है। तो अपने पास में देखो ये दूसरा प्रश्न है, तो इसमें देखो एक एक का गुणांक बताना नहीं है क्योंकि ये केवल अचर संख्या एक्स और एक्स स्क्वायर का गुणांक बताना है। तो एक्स इसके आगे अपने पास में क्या एक होता है, लिखा नहीं जाता है, तो यही इसका गुणांक हो जाएगा।
फिर अपने पास में एक्स स्क्वायर है, इसके आगे भी अब एक होता है तो वो अब ये प्लस के हैं इसलिए इसका गुणांक क्या हो जाएगा, प्लस एक हो जाएगा। दोनों के गुणांक क्या हो जाएंगे, एक एक हो जाएगा। फिर तीसरा प्रश्न है अपने पास में चार x square y square minus चार x square y square z square और जेड स्क्वायर। अब इसके आगे देखो अचर संख्या क्या है, ये चार है तो इसका चार हो जाएगा। दूसरे पद में क्या है, माइनस चार तो माइनस चार, और जेड स्क्वायर के आगे अपने पास में क्या आया हुआ है, एक आया हुआ है, इसलिए इसका क्या हो जाएगा, एक गुणांक हो जाएगा। फिर तीसरे प्र, चौथे प्रश्न में तीन minus P Q plus Q R और आर पी। अब देखो इसके आगे माइनस एक गुणांक होगा तो इसके आगे देखो माइनस पी क्यू का गुणांक क्या हो गया, माइनस एक, पी क्यू आर का गुणांक एक क्योंकि धनात्मक है, और माइनस आर पी का गुणांक हो गया माइनस एक। जिसके आगे माइनस होगा उसका गुणांक हमेशा अचर संख्या के आगे माइनस लगेगा और उसका गुणांक हमेशा माइनस ही आएगा। अब अपने पास में इसमें है एक्स बट्टा दो और वाई बट्टा दो और माइनस एक्स वाई। अब देखो इसके आगे एक होता है, इसका मतलब इसका एक्स बट्टा दो का गुणांक होगा एक बट्टा दो और वाई बटा दो का भी गुणांक होगा एक बट्टा दो और माइनस इसका इसका गुणांक होगा, माइनस लगा हुआ है, माइनस एक्स वाई, इसलिए इसका गुणांक हो जाएगा माइनस एक्स एक हो जाएगा। फिर आगे अपन प्रश्न इसका दूसरा प्रश्न पढ़ते हैं, प्रश्नावली नौ पॉइंट। निम्न लिखित पदों को एक पदीय, द्विपदीय और त्रिपदीय में वर्गीकृत कीजिए। इनको दिया हुआ है, इसमें से अपने को अलग अलग करने हैं। अब देखो पहला प्रश्न अपने को दिया हुआ है x plus y, x plus y, इसमें देखो दो पद आए एक्स और वाई, इसलिए ये क्या हो गया, द्विपदीय हो गया। सौ हजार, हजार है अपने पास में तो हजार क्या होता है, ये एक पदीय में होता है। अचर संख्या जो भी होगी वह क्या होगी, एक पद में आएगी। फिर है तीसरा नंबर अपने पास में, ये देखो इसमें कितने x, x square, x cube और एक्स फोर, ये भी चर एक है पर इनकी घातांक अलग अलग है, इसलिए ये क्या आ जाएगी, चार पदीय में आ जाएगी, यानी बहुपद में आ जाएगी। इसमें तीन श्रेणियों में से किसी एक में नहीं है, इसलिए इसमें क्या हो जाएगा, चार पद हो जाएगा। फिर अपने पास में है दो वाई और माइनस तीन वाई स्क्वायर, दो वाई और माइनस तीन वाई स्क्वायर, ये अपने पास में इसका ये हो गया। फिर अपने पास में देखो दो वाई माइनस तीन वाई स्क्वायर, इसमें ये दो पद हैं, प्लस या माइनस का चिन्ह होता है, दो पदों के बीच में प्लस या माइनस का चिन्ह होता है और चर एक हो तो घातांक अलग अलग होते हैं तो वह क्या हो जाता है, द्विपदी में हो जाएगा। ऐसे ही आगे अपने को प्रश्न ये बताए हुए हैं, माइनस प्लस देखना है कितने पद आए हुए हैं और घातांक भी उनकी क्या होनी चाहिए, अलग अलग होनी चाहिए। अगर एक घातांक हो, अगर मान लो बस दो वाई और माइनस वाई हो तो ये घट जाएगा, तो ये द्वि में नहीं आ जाएगा क्योंकि इनके घातांक एक है तो ये घट जाएगा, तो ये अपने पास में एक पदी बन जाएगा। घातांक भी क्या होनी चाहिए, अलग अलग होनी चाहिए। फिर अपन आगे प्रश्न नंबर तीन में देखते हैं, ये भी ऐसे ही है। प्रश्न नंबर तीन, प्रश्न तीन नंबर तीन में देखो अपने पास में जो प्रश्न दिए हुए हैं उसको अपन सजातीय में करके उसको जोड़ना या घटाना। पहला प्रश्न अपने पास में A B minus B C B C minus C A और कोमा सी ए और माइनस ए बी, जहाँ कोमा है इसका मतलब वो सब क्या है, योग है। अपने पास में द्विपदीय सब दिए हुए हैं, द्विपदीय दिए। अब इसमें अपन क्या करेंगे, सजातीय करेंगे। ए बी और अपने पास में देखो माइनस का ए बी ये दिया हुआ है तो इसके नीचे ये माइनस का, और बी सी तो ये बी सी है और यहाँ पे प्लस का बी सी क्योंकि कोमा है उसके आगे प्लस का चिन्ह होता है, माइनस सी ए और अपने पास में प्लस का सी ए की कोमा है उसके आगे प्लस का चिन्ह है। अब देखो इसमें जोड़ने में कोई भी चिन्ह चेंज नहीं करना है, प्लस माइनस और समान पद हो तो आपस में कट जाता है और उसका उत्तर क्या आ जाता है, योग शून्य आ जाता है। ऐसे ही ये दूसरा प्रश्न है, A minus B plus A B और बी माइनस, बीच में कोमा है, कोमा की जगह क्या लग जाएगा, प्लस का चिन्ह लग जाएगा। फिर अपने पास में B minus C plus B C और कोमा की जगह प्लस लग गया, और फिर अपने पास में सी माइनस ए और प्लस ए सी। अब देखो अपने पास में ये प्रश्न है ए और माइनस बी, अब ए माइनस बी है और माइनस ए बी, तो ये अपने पास में देखो ये प्रश्न अपने को ये ए है, ए के नीचे माइनस ए, ये ए है तो यहाँ पे माइनस ए तो ये नीचे उतर गया। फिर बी माइनस और प्लस का बी ये, फिर अपन ने ऐसे सजातीय कर दिया और फिर देखो ए और बी प्लस माइनस है, समान है, इसलिए ये कट गई दोनों। ठीक, फिर अपने पास में ये भी माइनस का बी और प्लस का बी है, ये भी समान है, सजातीय है, ये भी कट गया। माइनस बी ये अपने पास में ए बी है, ए बी है ये, और ये अपने पास में ये क्या है अपने ये ऐसे उतर गया। फिर अब ये भी है, ये भी शून्य आ गया और ये ये भी अपने पास में सिंगल है तो इसको भी ऐसे कैसे और ये भी उतार दिया, तो अपने पास में ए बी ए सी और ये उत्तर आ गया।
यहाँ पे ए बी क्या है? प्लस का है, तो इसलिए प्लस का आया है। ऐसे ये तीसरा प्रश्न है, सजातीय करके और इसको पंक्ति विधि और अपन स्तंभ विधि से भी कर सकते हैं। स्तंभ विधि यानी जो ये ऊपर नीचे रख के और पंक्ति विधि यानी उसको एक पंक्ति में करके और कर सकते हैं। आगे प्रश्न नंबर है अपने पास में चार। प्रश्न नंबर चार में देखो ये सीधा वो पे दिया हुआ था, अपने पास में घटाए। घटाइए में जहाँ पे भी होता है वहाँ पे क्या होता है, चिन्ह जो में से के बाद वाले जो भी पद होते हैं वो उसके पद के नीचे उतर के उसके चिन्ह चेंज हो जाते हैं। प्लस हो तो उसकी जगह क्या हो जाएगा, माइनस, और माइनस हो तो उसकी जगह हो जाएगा प्लस। तो इन दोनों को ही चिन्ह को ही अपने को करना है। तो अपने पास में देखो ये दिया हुआ है बारह ए माइनस नौ ए बी प्लस का बी पाँच बी और माइनस तीन। अब देखो इसको अपन ने सजातीय कर दिया, चार ए फिर ये सही है। तो अब इसके आगे देखो अपने पास में ये पद समान पद उसके नीचे उतार दिए और अचर संख्या जो भी होगी वो हमेशा आपस में सजातीय ही होगी। यहाँ पे अपने पास में प्लस है इसलिए ये क्या हो गया, माइनस हो गया। माइनस था वहाँ प्लस हो गया और प्लस था वहाँ माइनस हो गया। अब अपने को देखो माइनस माइनस में संख्याएं जुड़ती है, चिन्ह माइनस का रहता है, तो माइनस तीन और माइनस बारह इसकी जगह आ गया पंद्रह माइनस का। अब इसमें भी प्लस और माइनस हो गया क्योंकि माइनस का तीन बी हो गया इसलिए प्लस माइनस करते हैं और प्लस का चिन्ह बड़ा है इसलिए उत्तर किसका आ गया, प्लस का आ गया और प्लस माइनस हमेशा घटेगा। पाँच में से तीन चला गया और ये चर संख्या हमेशा एक रूप में रहती है, बी बी है तो वो एक रूप में रह गई। और यहाँ पे भी प्लस माइनस है परंतु माइनस की संख्या क्या है, बड़ी है, इसलिए इसका उत्तर क्या आ गया, माइनस का आ गया। और यहाँ पे भी प्लस माइनस है, माइनस की संख्या छोटी है और प्लस की बड़ी है इसलिए प्लस का आठ। ये भी इसी प्रकार प्रश्न है, चेंज चेंज किया और जिसका कोई भी पद नहीं हो वो वैसा का।